आपका हमारे चैनल Naval IT Studio में। तो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी? आई विश आप लोग ठीक होंगे और अपने ट्रिपल सी एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे। तो आपके ट्रिपल सी एग्जाम की तैयारी को और बेहतर बनाने के क्रम में चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का क्लास। तो आज का जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला एटीएम कब लगाया गया? भारत का पहला एटीएम कब लगाया गया? तो ऑप्शन आपके पास 1980, 1985, 1987 या फिर 1990। क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर क्या होगा कि भारत का जो पहला एटीएम था वो कब लगाया गया था? 1980 में, 1985 में, 1987 में या फिर 1990 में? तो पहला एटीएम लगाया गया था 1987 में। क्वेश्चन नंबर वन का सी नंबर जो ऑप्शन है 1987, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टू पर, जो कि है नेट बैंकिंग से बिलों का भुगतान किया जा सकता है। ये सेंटेंस ट्रू है कि फॉल्स है, बताना आपको करेक्ट आंसर क्या होगा कि नेट बैंकिंग, नेट बैंकिंग से जो बिलों का भुगतान किया जाता है, तो ये बताइए ट्रू है कि फॉल्स। ठीक है, हो जाएगा आपका, ये भी आपका बिल्कुल ट्रू होगा। देखिए नेट बैंकिंग, देखिए यहाँ पे जो है नेट बैंकिंग से बिलों का भुगतान, देखिए बिल का भुगतान करने के लिए देखिए जनरली क्या होता है आपका फ़ोन पे या फिर ऐसे इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे नेट बैंकिंग जो है कि ऑनलाइन जो है कि कुछ भी जैसे किसी को पेमेंट करना है तब के लिए आप नेट बैंकिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका फॉल्स, ठीक है। नेट बैंकिंग से डायरेक्टली हम बिल का भुगतान नहीं करते हैं, उसके लिए आपका फ़ोन पे, गूगल पे ऐसे जो है कि ऐप्स का इस्तेमाल करते हैं, या फिर डेबिट कार्ड या फिर क्यू आर पेमेंट का इस्तेमाल करते हैं बिलों का पेमेंट करने के लिए। फिर हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री जो कि है रूपी सिंबल कब अपनाया गया था? रूपी का जो सिंबल है उसको कब अपनाया गया था? सन 2008 में, सन 2009 में, सन 2010 में या फिर सन 2011 में। क्वेश्चन नंबर थ्री का करेक्ट आंसर क्या है? तो जो रूपी सिंबल है, रूपी सिंबल कब अपनाया गया? तो जो रूपी का सिंबल ये अपनाया गया था सन 2010 में, सन 2010 में रूपी का सिंबल अपनाया गया। क्वेश्चन नंबर थ्री का सी नंबर जो ऑप्शन है 2010, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर, जो कि है मोबाइल वैलेट एक प्रकार का वैलेट है जो भुगतान कार्ड की सूचना कहाँ पर रखता है? बताइए करेक्ट आंसर क्या है? मोबाइल वैलेट एक प्रकार का वैलेट है जो भुगतान कार्ड की सूचना कहाँ पर रखता है? Passbook, hard copy, mobile phone या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर क्या है? तो उसको कहाँ रखता है ये? मोबाइल फ़ोन में। क्वेश्चन नंबर फोर का सी नंबर ऑप्शन करेक्ट होगा, मोबाइल फ़ोन। ओके, फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, जो कि व्यापारियों द्वारा अपने ग्राहकों का पुष्टिकरण क्या कहलाता है? व्यापारियों द्वारा अपने ग्राहकों का पुष्टिकरण वेरिफिकेशन क्या कहलाता है? मेलिंग कहलाता है, रिकॉग्निशन कहलाता है, के वाई सी know your customer K Y C कहलाता है, या फिर इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर क्या है? तो यहाँ पर जाएगा के वाई सी। क्या होता है? के वाई सी होता है अपने ग्राहकों का पुष्टिकरण क्या कहलाता है? K Y C, know your customer. फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स पर, एम एम आई डी का पूर्ण रूप क्या है? एम एम आई डी का पूर्ण रूप क्या होता है? Mobile message identification, mobile money identifier, mobile money identify, या फिर इनमें से कोई नहीं। करेक्ट आंसर क्या होगा? तो एम एम आई डी का पूर्ण रूप क्या होता है? एम एम आई डी का पूर्ण रूप क्या होता है? Mobile money identifier. Question number six का बी नंबर जो ऑप्शन है करेक्ट होगा। सिक्स का बी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पर, जो कि है नेट बैंकिंग की सुविधा कौन सी बैंक प्रदान करती है? नेट बैंकिंग की सुविधा इनमें से कौन सी बैंक ऐसी है जो कि प्रदान करती है? State Bank of India, H D F C bank, bank of Baroda, या फिर all of these. Correct answer क्या होगा? क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर जो है कि State Bank of India, H D F C bank और बैंक ऑफ बड़ौदा, ये सभी जो है कि नेट बैंकिंग सुविधा उपलब्ध कराते हैं। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो है कि आपका डी नंबर यानी ऑल ऑफ these, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर, जो कि I am P S का क्या अर्थ है? I am P S का क्या अर्थ है? ऑप्शन है आपके पास unified payment interface, industrial machine payment service, immediate payment system और डी नंबर ऑप्शन नन, यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो I am P S का पूर्ण रूप क्या हो जाएगा? I am P S क्या होता है? इमीडिएट पेमेंट सिस्टम। क्या होता है? Immediate payment system. Question number eight का सी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। I am P S का अर्थ क्या है? Immediate payment system. फिर हम पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन, जो कि है यू पी I का क्या अर्थ है? यू पी I का क्या अर्थ है? तो ऑप्शन क्या आपके पास unified pay interface, union payment interface, unified payment interface या फिर immediate payment interface. Question number nine का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो यूपीआई क्या होता है? यूपीआई, हाँ देखिए यहाँ पे यूपीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? तो यहाँ पे जो आपका नाइन नंबर क्वेश्चन का करेक्ट करेक्ट आंसर क्या जाएगा? यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस होता है। यूपीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? Unified payment interface. Okay, फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर टेन पर, जो कि है बैंकिंग में अधिक संख्या में चेकों के निस्तारण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा प्रयुक्त होता है? बैंकिंग में अधिक संख्या में चेकों के निस्तारण के लिए इनमें से कौन सा प्रयुक्त होता है? Bar code reader, O C R, O M R या फिर M I C R. Question number ten का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर जो है कि अधिक संख्या में चेकों के निस्तारण के लिए कौन सा प्रयोग होता है? तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका M I C R, magnetic ink character reader का इस्तेमाल होता है आपका अधिक संख्या में चेकों के निस्तारण के लिए। क्वेश्चन नंबर टेन का डी नंबर जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नंबर इलेवन, जो कि डी एफ एस का पूर्ण रूप क्या है? डी एफ एस का फुल फॉर्म क्या है?
Digital full service, digital file service, digital final service या फिर डिजिटल फाइनेंशियल सर्विस। तो डीएफएस क्या होता है? डीएफएस होता है digital financial service. Question number eleven का डी नंबर जो ऑप्शन है डिजिटल फाइनेंशियल सर्विस, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पर, जो कि है बैंक गोल्ड लोन कब देता है? बैंक गोल्ड लोन कब देता है? आभूषणों का व्यापार करने पर, सोने के आभूषण गिरवी रखने पर, सोने के आभूषण खरीदने पर या फिर उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का करेक्ट आंसर क्या है? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ट्वेल्व का क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सोने के आभूषण गिरवी रखने पर जो है कि आपको गोल्ड लोन मिलता है। ट्वेल्व का बी नंबर जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट है, सोने के आभूषण गिरवी रखने पर। फिर हम बढ़ते हैं question number thirteen, Aadhaar seeding क्या है? आधार सीडिंग क्या होता है? बैंक को अकाउंट के आधार जोड़ना या फिर बैंक अकाउंट से आधार जोड़ना या फिर आधार कार्ड को पोस्ट ऑफिस से जोड़ना या फिर आधार कार्ड को गैस कनेक्शन से जोड़ना या फिर इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का करेक्ट आंसर क्या है? तो आधार सीडिंग का मतलब होता है कि आधार बैंक अकाउंट से आधार को जोड़ना क्या होता है आपका आधार सीडिंग। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पर, जो कि है निम्न में से कौन इंटरनेट बैंकिंग का लाभ नहीं है? इंटरनेट बैंकिंग का लाभ इनमें से कौन सा नहीं है? तो ए नंबर ऑप्शन उच्च दर प्राप्त करना, बिलों का ऑनलाइन भुगतान, धन का सक्रिय हस्तांतरण या फिर किसी भी समय खाता विवरण देखना। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का करेक्ट आंसर क्या होता है? इंटरनेट बैंकिंग का क्या लाभ नहीं है? तो इनमें से उच्च दर प्राप्त करना जो है कि इंटरनेट बैंकिंग का लाभ नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का करेक्ट आंसर क्या है? फोर्टीन का ए, फोर्टीन का ए नंबर जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, जो कि है I R C T C एक क्या है? I R C T C एक क्या है? Plastic money, email service provider, railway service provider या फिर e wallet. Question number fifteen का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो I R C T C क्या होता है? I R C T C होता है Indian railway catering and tourism corporation. ये आपका क्या है? रेलवे सर्विस प्रोवाइडर है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का सी नंबर जो ऑप्शन है करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, जो कि है बैंक किस पर ब्याज देता है? डिपॉजिट यानी कि जमा पर, लोन पर, विड्रा पर या फिर ट्रांजैक्शन पर। तो बैंक किस पर ब्याज देता है? डिपॉजिट यानी जमा पर ब्याज देता है। बैंक जमा पर ब्याज देता है। सिक्सटीन का ए नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर हम बढ़ते हैं question number seventeen, P M J D Y के तहत खाता खोलने की न्यूनतम राशि कितनी है? प्रधानमंत्री जनधन योजना के लिए अगर आप खाता खोलना चाहते हैं तो उसके लिए न्यूनतम राशि कितनी होनी चाहिए? सौ रुपये, दो सौ रुपये, कोई न्यूनतम राशि नहीं है या फिर पाँच सौ रुपये। तो P M J D Y में खाते के लिए आपके पास कोई न्यूनतम राशि होने की आवश्यकता नहीं होती है। सेवनटीन का सी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है।
फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पर। निम्न में से कौन सा कार्य मोबाइल बैंकिंग के माध्यम से संभव है? मोबाइल बैंकिंग के माध्यम से इनमें से कौन सा कार्य संभव है? फंड ट्रांसफ़र, कैश विड्रा, दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। इसमें से करेक्ट आंसर हो जाएगा फंड्स ट्रांसफ़र। क्या हो जाएगा? फंड्स ट्रांसफ़र ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर 18 का ए नंबर जो ऑप्शन है आपका फंड ट्रांसफ़र, ये ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट है। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 19 जो कि अटल पेंशन योजना में एक हज़ार रुपये प्रति माह पेंशन प्राप्ति हेतु धारक को कितना प्रीमियम जमा करना आवश्यक है? पैंतीस रुपये, बयालीस रुपये, पचास रुपये या फिर सौ रुपये। तो अटल पेंशन योजना में एक हज़ार रुपये का प्रति माह पेंशन प्राप्त करने के लिए बयालीस रुपये प्रति माह आपको प्रीमियम जमा करना पड़ेगा, तब जो है कि आप एक हज़ार रुपये प्रति माह पेंशन प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी जो कि निम्न में से कौन सा पहचान के सत्यापन से संबंधित दस्तावेज है? इनमें से कौन सा दस्तावेज ऐसा है जो कि पहचान के सत्यापन से यानी आपके आइडेंटिटी वेरिफिकेशन के उद्देश्य से इस्तेमाल किया जा सकता है? Passport, PAN card, driving licence या फिर उपर्युक्त सभी। तो यहाँ पे उपर्युक्त सभी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का डी नंबर ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। फिर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, निम्न में से किसके माध्यम से रुपए को एक जगह से दूसरे जगह पर सुरक्षित भेजा जा सकता है? इनमें से किस माध्यम से जो है कि एक जगह से दूसरे जगह पर रुपए को सुरक्षित भेज सकते हैं? चेक के द्वारा, डिमांड ड्राफ्ट के द्वारा, दोनों के द्वारा या फिर इनमें से किसी के द्वारा नहीं। तो इसमें से करेक्ट आंसर क्या होगा? तो यहाँ पर बहुत दोनों, ये दोनों ऑप्शन आपके बिल्कुल करेक्ट हो गए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का सी नंबर जो ऑप्शन है आपका बिल्कुल करेक्ट है। फिर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू जो कि है निम्न में से किस कारण बैंकों की आवश्यकता पड़ती है? तो बैंकों की आवश्यकता किस कारण से पड़ती है? देखिए, रुपए सुरक्षित रखने के लिए, ब्याज प्राप्ति करने हेतु, ऋण लेने हेतु या फिर उपर्युक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो जो है कि बैंक की आवश्यकता आपका इन सभी के लिए आवश्यकता पड़ती है, ब्याज प्राप्त करने हेतु, ऋण लेने हेतु और साथ में रुपए को सुरक्षित रखने हेतु, इन सब के लिए बैंकों की आवश्यकता होती है। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, बैंक का क्या कार्य है? बैंक का क्या कार्य होता है? जनता से जमा स्वीकार करना, जनता को ऋण प्रदान करना, उपर्युक्त दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का सी नंबर जो ऑप्शन है उपयुक्त दोनों ही ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। ट्वेंटी थ्री का सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल राइट है। फिर हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, निम्न में से कौन सा घर में नकदी रखने से नुकसान है? घर में नकदी रखने से क्या नुकसान होता है? असुरक्षित होता है या फिर विकास के अवसर खोना या फिर साख की योग्यता न होना या फिर उपर्युक्त सभी। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर का जो करेक्ट आंसर है क्या हो जाएगा? उपर्युक्त सभी, क्योंकि अगर आप नगदी रुपए घर पे रखते हैं तो क्या होगा, वो असुरक्षित रहेगा, चोर चोरी कर सकता है, साथ में विकास के अवसर खो सकते हैं। और इसके अतिरिक्त जो है कि साख की योग्यता न होना, यानी कि अगर आप चाहें तो कि आपने रुपए घर पे रखा हुआ है और चाहें कि कहीं दूसरी जगह जा करके हम रुपए को प्राप्त कर लें तो नहीं मिलेगा। जबकि अगर आप बैंक में, अगर आप कहीं भी बैंक में आपने रुपए जमा किया तो आप कहीं से भी रुपए को निकासी कर सकते हैं। फिर है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव जो कि है अनिश्चित वित्तीय संकट से बचने हेतु क्या आवश्यक है। अनिश्चित वित्तीय संकट से बचने हेतु क्या आवश्यक है? मोबाइल प्रोग्राम, बैंक खाता, लोन या फिर साख। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो अनिश्चित वित्तीय संकट से बचने हेतु क्या आवश्यक होता है? तो उसके लिए आपके पास देखिए मोबाइल प्रोग्राम है, बैंक खाता है, लोन है और साख है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसके लिए? तो इसके लिए क्या हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का बैंक खाता होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव का बी नंबर जो ऑप्शन करेक्ट है बैंक खाता। ओके, तो आज के 25 क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हुए। ऐसे ही ट्रिपल सी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की क्लास पाने के लिए आप हमारे चैनल Naval IT Studio को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे कि जब भी कोई वीडियो अपलोड किया जाए सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच सके और आपसे कोई भी अपडेट मिस ना हो। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट डे और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ। Thanks for watching.